तो पंजाब से भी बजट को लेकर अलग-अलग प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं कहीं बजट को लेकर खुशी है को लोग खुश नजर आ रहे हैं तो कहीं बजट को चुनावी घोशना करार दिया जा रहा है क्या है बजट पर पंजाब के लोगों की राय आईए आपको दिखाते हैं इस रिपोर्ट में करने और किसानों को तलाना 6,000 रुपे देने का एलान किया है जिसके बार लोगों की अलग-अलग प्रतिक्रियाएं आ रही हैं जहां एक तरफ बजट से लोग खुश हैं तो वहीं कुछ लोग बजट को चुनावी करार दे रहे हैं पट्याला में भारतिये किसान मंच ने बजट को लाब दायक नहीं बताया किसानों का कहना है कि बजट से किसानों को कोई फाइदा नहीं मिलेगा और अगर ऐसा है तो मोधी सरकार स्वामिनाथन आयोक की रिपोर्ट को लागू करे किसानों ने कहा कि उमीद थी कि इस बार म कि लागदा है ड्रामे वाजी है वजड़ किसान ते मज़ूरपरा ही समय देयां पी ड्रामे बाजी कर देने बोड़े लोकान पला आके वोटां पानी देने बाचे पो लिए देया किसानों का कहना है कि बजट में सरकार ने च्छे हजार रुपए सालाना पानी देने बाज़े लोगों ने मिली जूली प्रत्प्रियाएं दी हैं किसानों का कहना है कि बजट में सरकार ने च्छे हजार रुपए सालाना देने का फैसला किया है जो कम है किसानों ने कहा कि मोदी सरकार से उम्मीद थी कि किसानों के आमदनी दोगुनी करेगी लेकिन ऐसा नहीं हुआ और मोधी सरकार के जियोजना से भी किसानों को जादा रहत नहीं मिलेगी बाच चैनल बॉष्पार्स को जाए जियोजना से लिया लुट को आइज तक को पहुंचे नहीं तक अब स्वामी न अवी बैसि जानी जिए चोटी जानी हो जिनी ओकली शो नाथा बेच दूआ कान को केत्थ हो वे चुगा उनिता वह बच्या रख कर लिए वही मजबूरों का कहना है कि उनके पास रोजगार की कमी है और अगर रोजगार मिलता है तो उसके लिए भी सिर्फ 300 रोपे मजबूरी दी जाती है जो काफी कम है उन्हें कम से कम 500 रोपे मजबूरी देने का प्राफधान सरकार को करना चाहिए मैं बजट पर दुकानदारों ने भी प्रतिक्रिया दी है। दुकानदारों का कहना है हम टैक्स में दी जा रही छूट का स्वागत करते हैं लेकिन जी एस्टी की वज़े से दुकानदारों की हालत बुरी है और सरकार को नई नीती लागो कर दुकानदारों को रहत देनी चाहिए गवर्मेंट ने जो जी एस्टी पहला लाई सी साथी ते ओते करके सी बहुत मतलब दुकानदारा दी हालत बहुत नाजिकों ही पई सीगी ते हुन जो तन लग तो बदा केन ने पांच लग तक कार्तित्ता टैक्स है ते हो साद अभी एदे चे दुकानदार थोड़ा उपर गवर्मेंट ने अपने जो भी है ते ओ आपकार सादिया ते सानू जिन्नी बद बद राहता उनी दित्ती जावे ते साथ ता एही कहना वी दकानदार दिनों दिन धले गिरदे जा रहे ने शोटे दकानदारा नों कोशो बच्चत नी हुंदी जो खार्चा मतलब बाचता भी बठिंडा में भी किसानों ने बजट में किसानों के लिए किये गए फैसले का विरोध किया है कि बजट में सरकार ने दो एकड़ वाले किसानों को 6,000 रुपए देने का एलान किया है जो बहुत कम है सरकार को कम से कम 2,000 रुपए प्रती महीना देना चाहिए जब किसानों को फाइदा होगा बजट को लेकर लोगों की अलग-अलग प्रतिक्रियाएं सामने आ रही है आर्थिक विशेशक्य बजट पर अलग-अलग राय रखते हैं वहीं चंडीगड के चार्टर अकाउंटेंट अनमोल मित्तल ने बजट को मिडल क्लास के लिए अच्छी कोशिश बताया जो इस बार का बजट आया सरकार का बड़ा अच्छा इसमें परियास रहा है मिडल क्लास लोगों के लिए इसमें जो पहले जो एक्जम्शन लिमिट्स बगएरा थी इस लैब में कोई बदलाव नहीं किया गया लिमिट्स सबको एक्जम्शन कर दिया जिसकी वी आमदरी पांच लाग अरवे उससे कम है उसको कोई टेक्स ने देना होगा लेकिन जिसकी भी इनकम मान लीजिए आपकी पांच लाग दस जारवे भी है उसके लिए कोई बतलाव नहीं आया है स्लेबरेट में सरकार ने जो इस बारी अभी अपना अगरिकल्चर के लिए जो फार्मर्स के छेजार बेस जूट दिया है वो एक बड़ा ही मेंधवकांशी वो स्टेप है लोगों को अल्टिमेटली इस फार्मर्स को जो बेसिकली हिंदुस्तान की जो गवर्मेंट है वो 100% फोकस जादा है क्योंकि हमारे देश में एक इंडस्ट्री का भी एक है और एक फार्मर्स फार्मिंग का है दोनों चीजों में इंक्रीजमेंट हो रही है और ये बड़ा ही मेंधवकांशी और बड़ा ही उसकी बड़ा वेलकम स्टेप है गवर्मन्न की दुरक से मोधी सरकार ने अपने बजट में मध्यमवर्ग से लेकर मज़ूरों और किसानों के लिए कई ऐलान किये हैं जिसको लेकर लोगों की मिली जूली राय है कुछ लोग बजट को अच्छा बता रहे हैं तो कुछ लोग बजट से नाखुष नज़र आ रहे हैं यूरो रिपोर्ट अमेच वाने